दोस्तों तो आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ सेलो का बेंस एक्वा। तो आप ये पेन देख सकते हो, इसकी जो बॉक्स है वो लुक वाइज तो बहुत ही अच्छा है, और बाकी एक क्लिक पेन है और बॉल पेन भी है। और बाकी बॉक्स में अगर आपको कुछ देखना हो तो आप देख सकते हो, ऐसा है। और बाकी जो इसकी प्राइस है वो फिफ्टी रुपीज़ है, इलेवन टू थाउजेंड नाइनटीन इसकी मैन्युफैक्चरिंग है, और बाकी यही है। तो अब मैं आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ। पैकेजिंग वाइज तो मतलब फुल नंबर है। देखिए फिफ्टी रुपीज़ का एक पेन है ये, और फिफ्टी रुपीज़ में आपको एक तो ये बॉक्स मिलता है कार्डबोर्ड वाला, उसके बाद ये वाली एक आपको पैकेजिंग मिलती है, उसके बाद भी आपको एक प्लास्टिक रैपर और एक और मिलता है, तो गुड। तो आप ये देखिए, ये है आपका एक्वा, यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है बेंस करके। तो ये है सेलो का बेंस, और ये देखिए एक क्लिक पेन है, जैसा कि आप देख ही सकते हो। और इसका जो क्लिक मैकेनिज्म है वो भी स्मूथ है, और डिज़ाइन वाइज भी बहुत ही अच्छा दिखने में है। यहाँ पे आपको एक रबड़ ग्रिप भी देखने को मिल जाएगी। और बाकी इसका जो बॉडी कलर है वो ब्लू है, और इंक कलर भी ब्लू है। बाकी आपको इसमें ब्लैक वेरिएंट में मिल जाता है। तो अब मैं आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ कैसा है अंदर से ये। तो अंदर खोलते हैं तो यहाँ पे ये देखिए एक पतली सी रिफ़िल है, और अंदर कुछ ऐसा है, एक पतली सी छोटी सी रिफ़िल है ऐसी, और बॉल रिफ़िल है। और यहाँ से देखो तो यहाँ पे एक स्प्रिंग भी लगी हुई है, और जिसके बिना तो काम बनेगी भी नहीं। तो ये है हमारा बेंस पेन। और अगर मैं इसकी ग्रिप की बात करूँ तो ग्रिप अच्छी है, क्योंकि इसमें डबल ग्रिप है तो ये फिसलेगी नहीं। और बाकी बाकी तो सब सही है, बस एक चीज़ है, अगर इस रबड़ ग्रिप को थोड़ा सा और लंबा कर देते जैसे कि यहाँ तक, तो वो ज़्यादा अच्छा रहता और कंफर्टेबल और भी ज़्यादा बन जाता है। वैसे ये भी बहुत कंफर्टेबल है। तो अब मैं आपको इससे लिख के दिखाता हूँ ये लिखता कैसा है। तो ये आ गई हमारी कॉपी। तो अब मैं आपको इस पर लिख के दिखाता हूँ। तो आप ये देख सकते हो कि ये अच्छा खासा एकदम राइटिंग है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ पेन है, कोई भी मतलब प्रॉब्लम हिंड्रेंस कुछ भी नहीं है। लाइक देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, इसमें लिखने में मतलब फुल नंबर मिलते हैं इसको, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है।
तो ये जो अभी आप, मैंने आपको पेन दिखाया है वैसा है, हाँ अगर आपको थिकनेस देखना है आप ये भी देख सकते हो, ये इसकी थिकनेस कितनी है। इसकी जो थिकनेस है वो भी बहुत ही अच्छी है और पेन भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो बाकी अगर ओवरऑल मैं पेन की बात करूँ तो लिखने में अच्छा है, डिज़ाइन वाइज अच्छा है, कलर वाइज अच्छा है, पैकेजिंग वाइज तो और ही ज़्यादा अच्छा है। मैंने आपको दिखाया है कितनी अच्छी पैकेजिंग की गई है इस पेन की। तो मेन मुद्दा है कि आ, एक बस डिसएडवांटेज यही लगा कि इस रबड़ ग्रिप को थोड़ा सा लंबा अगर कर देते हैं, लाइक यहाँ तक अगर कर देते हैं, यहाँ तक बस, यहाँ तक, यहाँ तक, तो ज़्यादा अच्छा लगता, क्या वो थोड़ा और कंफर्टेबल हो जाता लिखने में, क्योंकि बिल्कुल एकदम पॉइंट टू पॉइंट दिया है ना। तो बाकी वैसे इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, तो पेन ओवरऑल बहुत ही अच्छा है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे 2000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं और ये सब आप ही लोगों की वजह वजह से हुआ है। तो thank you everyone for all the love and प्यार। तो बाय बाय और अगली वीडियो में मिलते हैं और जल्दी मिलेंगे।